हेलो एवरीबन, वेलकॉम तो क्लास नमबर 15 अप दो चेप्टर डिजिटल लॉजिक तो आज हम डिस्कस करेंगे और एक तरह के टॉपिक के बारे में आज का हमारा टॉपिक है ओक्टल टू हेक्साडिसिमाल कनवर्जिन तो लास्ट क्लास में हमने प्राक्टिस किया थे कि एक हेक्साडिसिमाल नमबर को ओक्टल नमबर में कैसे कनवर्ट कर सकते हैं आज हम करेंगे उसका उल्टा कि एक ओक्टल नमबर को हेक्साडिसिमाल नमबर में कैसे कनवर्ट कर सकते हैं ने फिर एक octal number का equivalent hexadecimal value हम कैसे find कर सकते हैं? आज हम discuss करेंगे आज के class में इसके बारे में. ओके, तो आज की class में first हम discuss करेंगे या फिर पढ़ेंगी क्या है different step? जिन steps को follow करके हम क्या कर सकते हैं? एक octal number को hexadecimal number में convert कर सकते हैं. उसके बाद उन्ही steps को follow करके हम practice करेंगी कुछ examples auktal number को hexadecimal number में convert करने के लिए तो क्या है different steps छिलिए देखते हैं एक auktal number को hexadecimal number में convert करने के लिए first step है write down the number उस auktal number को लिखो जिस auktal number का equivalent hexadecimal value हमें find करना है तो ये है वो octal number, जिस octal number का मुझे hexadecimal value find करना है, step 2 क्या है, separate the digits of the given number, जो number दिया गया है, उसके digits को separate करके लिखो, लिखा हमने separate करके, step 3 क्या है, find the equivalent 3-bit binary digit of each octal digit, तो जैसे कि आपको एक चीज़ ध्यान देना है, तो जबकि octal का base क्या है, 8, 8 means 2 to the power 3, and hexadecimal का base क्या है, 16 means 2 to the power 4, okay, so, क्या करते है हम, जैसे कि, यह जबकि power इसका क्या है, 3, 2 to the power 3, इसलिए हम क्या करते है, हर एक octal digit को 3-bit binary digit के द्वारा represent करते हैं, और hexadecimal में जबकि इसका power है 4 हम क्या करते हैं हर एक hexadecimal digit को 4 bit binary digit के द्वारा represent करते हैं तो जबकि हम यह आप एक octal number को binary में convert कर रहे हैं तो हर एक octal digit को convert करेंगे 3 bit binary digit के द्वारा तो 1 का क्या है 1 का है 001 4 का 100 3 का 011 4 का कैसे निकालोगे 2 2s आ 4 0 2 1s आ 2 0 2 0s आ 0 1 1 0 0 ओके आगे 100 3 का 2 1s आ 2 remainder 1 2 0s आ 0 remainder 1 1 1 0 means 011 मिल गया हमें उसके बाद equivalent binary digit मिलने के बाद step 4 क्या है write the all groups binary numbers together जितने भी groups हैं सारे groups को together करके एक बार में ही एक binary number के हिसाब से represent करेंगे एक binary number के हिसाब से तो हमने अभी represent कर लिया तो हमें convert करना है किसमे hexadecimal number में तो normally हम पढ़े हैं already कि एक binary number को hexadecimal number में कैसे convert कर सकते हैं तो यहां पर वही same process यूज़ करेंगे तो जबकि सिर्फ integer पार्ट है fractional पार्ट या पिर point वाला पार्ट नहीं है तो right side से लेके left side तक चार-चार binary bit का एक एक group बनाने के बाद हर एक group का equivalent hexadecimal digit find करेंगे equivalent hexadecimal digit find करेंगे तो first तो सारा 0,0,0,0 है तो अगर सारे 0 है तो उसका hexadecimal digit भी क्या होगा उसका hexadecimal digit भी होगा 0 उसके बाद next क्या है 0110 इसका place value क्या है 2 to the power 0,2 to the power 1,2 to the power 2,2 to the power 3 तो 1 कहां-कहां पे है 2 to the power 2,2 to the power 1 means 4 प्लес टू,6 आया digit 6 उसके बाद 0,0,1,1 2 to the power 0,2 to the power 1,2 to the power 2,2 to the power 3 तो यहां पे ये धो digit ही 1 है means 2 to the power 1 means 2 प्लस 2 प्लस 1,3 तो digit is 3 तो जिरो लेकस साइट में है उसको कोई value नहीं है तो उसको नहीं लिखा हमने लिखा सिर्फ 63 63 is the hexadecimal number of this particular octal number समझा है कि एक octal number को कैसे हम convert कर सकते हैं hexadecimal number में तो और एक example practice करते हैं यहाँ पे हमें provide किया गया है एक octal number तो step 1 यह है step 2 में हम divide करेंगे या फिर separate करके लिखेंगे हर एक digit को octal number का उसके बाद हर एक digit का equivalent 3 bit हर एक octal digit का equivalent 3 bit binary number find करेंगे 6 का क्या है 1 1 0 4 का है 1 0 0 3 का है 0 1 1 उसके बाद क्या करेंगे combine करेंगे combine करके एक single binary number के हिसाब से represent करेंगे उसके बाद जबकि यहां पे fractional part नहीं है सिर्फ integer वाला part है तो right side से लेके left side तक 44 bit को एक ग्रूप के हिसाब से divide कर लेंगे 44 bit को एक ग्रूप के हिसाब से divide करने के बाद हर एक group को convert करेंगे उसके equivalent hexadecimal digit में 00001 का equivalent hexadecimal digit है 1 1010 का है 10, 10 को हम hexadecimal में represent करते हैं एक द्वारा 0011 का है 3, यहां पे हमें लिका 3 हमें मिल गया hexadecimal digit, hexadecimal digit मिलने के बाद उनको combine करके एक single hexadecimal number के हिसाब से उसको हम represent करेंगे और यहां पे हमें मिल गया защadecimal value किसका इस particular octal number का तो समझाए कि कैसे हम एक octal number का equivalent hexadecimal value यह फिर octal number का hexadecimal number हम कैसे find कर सकते हैं यह फिर एक octal number को hexadecimal number में कैसे convert कर सकते हैं तो यहां पे आपको provide किया गया है कुछ questions जहां पे आपको दिये गए है कुछ octal numbers जिन octal numbers का equivalent hexadecimal value आपको find करना है उस तरीके से जिसी तरीके से अभी हमने practice किया तो अभी हम देखते हैं कुछ fractional octal number को कैसे हम convert कर सकते हैं hexadecimal में ये फिर fractional वाला जो octal numbers हैं उनके equivalent hexadecimal value कैसे हम find कर सकते हैं उसके बारे में अभी हम देखेंगे वही same steps follow करेंगे first उस number को लिखो जिस octal number का मुझे hexadecimal value find करना है उसके बाद हर एक digit को separate करो हर एक digit को separate करने के बाद हर एक octal digit का equivalent 3 bit binary digit find करो find करने के बाद सारे binary digits को combine करके सारी group को combine करके एक single binary number represent करो represent करने के बाद एक binary number को हम hexadecimal में जैसे convert करते हैं अभी वही same process उस करेंगे so fractional part के बाद जो है और integer part जो है integer part में right side से लेके left side तक 44 digit को एक ग्रूप के हिसाब से divide कर लेंगे और fractional part को left side से लेके 44 digit को एक ग्रूप के हिसाब से divide कर लेंगे हो गया divide होने के बाद क्या हो गया divide होने के बाद हर एक ग्रूप को equivalent hexadecimal digit में convert करेंगे 0001 का क्या है 1 0001 का 1 0111 का equivalent hexadecimal digit 7 0101 का equivalent hexadecimal digit 5 0000 का equivalent hexadecimal digit 0 ओके मिल गया सारा hexadecimal digit सारा hexadecimal digit मिलने के बाद सारों को combine करके combine करके हमें जो number मिलेगा वो है equivalent hexadecimal number यह फिर equivalent hexadecimal value of this particular octal number तो समझाया कि कैसे एक fractional octal number को convert कर सकते हैं hexadecimal number में ओके और देखते हैं अभी और एक example यहाँ पे हमें provide किया गया है और एक octal number तो second step में क्या करेंगे separate करेंगे सारे digits को सारे digits को separate करने के बाद हर एक octal digit का equivalent 3 bit binary digit find करेंगे find करने के बाद सारे digits को combine करके create करेंगे एक binary number फिर उसी binary number को 44 bit के group के हिसाब से separate कर देंगे integer part को right side से लेके left side तक 44 group के हिसाब से divide करेंगे fractional part को left side से लेके right side तक 44 bit के group के हिसाब से divide करेंगे divide करने के बाद हर एक group के 4 bit को हम convert करेंगे उसके equivalent hexadecimal digit में convert करने के बाद हमें मिलेगा जो digits उन digits को हम combine करके represent करेंगे एक number जो होगा hexadecimal number of that particular octal number तो समझ आया कि कैसे एक octal number को convert कर सकते हैं hexadecimal number में यह फिर एक octal number का equivalent hexadecimal value हम कैसे find कर सकते हैं तो यहाँपे आपको provide किया गया है कुछ questions जहाँपे आपको provide किया है कुछ octal numbers जिन octal numbers का आपको hexadecimal value find करना है ओके तो आज की class में हमने discuss किया first kya है different steps जिन steps को follow करके हम octal number को convert कर सकते हैं hexadecimal number में उसके पाद उन्ही steps को follow करके हमने practice के कुछ examples कि कैसे हम octal number को hexadecimal number में convert कर सकते हैं तो ओके तो next class में हम discuss करेंगे ऐसा और कुछ topics के बारे में आज के लिए इतना है Thank you